नमस्कार दोस्तों, आपको पता होना चाहिए कि तिब्बत में जो kailash mansarovar है उसकी यात्रा की जाती है भारत में कई सारे लोगों के द्वारा, लेकिन अभी वहां तक पहुंचने के लिए काफ़ी लंबा समय लग जाता है। आपने सुना होगा नथुला पास के बारे में, वहां से गुजरना होता है, या फिर uttarakhand से अगर जाते हैं तो काफ़ी लंबा समय लग जाता है क्योंकि प्रॉपर रोड्स नहीं है। तो भारत पिछले कुछ समय से कोशिश कर रहा है कि वहां पर प्रॉपर रोड्स बना दिए जाए ताकि वहां पर जाने में आसानी हो जाए। और इसी को लेकर अगर आप देखेंगे तो uttarakhand की एक रैली के दौरान रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर मोदी ने इसके बारे में चर्चा भी किया और ये कहा कि जो रोड वाइडनिंग प्रोजेक्ट है वो इस समय जोर शोर से जारी है। लेकिन इसी को देखते हुए nepal के अंदर क्या हुआ है, वहां की जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, चाहे रूलिंग पॉलिटिकल पार्टीज हों, ऑपोजिशन हो, इन सभी लोगों ने काफी कड़ी प्रतिक्रिया दिखाई है। ये आप देख सकते हो, Indian PM's announcement to build road in Lipulekh provokes outrage in Nepal. तो इसको हम डिटेल से समझेंगे और पूरा मामला जानने की कोशिश करेंगे कि कब से ये पूरा जो डिस्प्यूट है वो स्टार्ट हुआ और रिसेंटली जम्मू कश्मीर से इसका क्या लिंक है, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर study I Q dot com visit कर सकते हैं, वहां से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में आपको सभी एमसीक्यूज मिल जाएंगे। चलिए सबसे पहले हम यहां पर देखेंगे एग्जैक्टली हो क्या रहा है, हम इसकी चर्चा क्यों कर रहे हैं। आपको पता होना चाहिए कि ट्राई जंक्शन आपको मिलेगा भारत, चाइना और nepal के बीच में। ये जैसा कि आप मैप देख सकते हो, यहां पर इस साइड भारत है, इधर आपको nepal दिख रहा होगा और ऊपर तिब्बत है जिसको चाइना ने यहां पर ले रखा है। तो यहां पर जैसा कि आप देख पाओगे भारत की तरफ से जो uttarakhand वाला पूरा स्टेट है और यहां पर nepal की तरफ से आप देखेंगे और इधर जो पूरा तिब्बत वाला इलाका है, ये ट्राई जंक्शन आपको देखने को मिल रहा होगा। और यहां पर तीन एरियाज हैं जो आपको अच्छे से पता होना चाहिए। सबसे पहला एरिया यहां पर नदर्न साइड में आप देख सकते हो limpiyadhura, और उसके बाद है kalapani, और यहां पर आपको दिख रहा होगा lipulekh pass. इन्हीं तीनों इन ये जो तीन पॉइंट हैं इसी को लेकर पूरा डिस्प्यूट है nepal और भारत के बीच में। nepal का काफी लंबे समय से ये कहना रहा है कि ये जो पूरा एरिया, ये जो तीनों पॉइंट्स आप देख रहे हो, ये पूरा nepal के अंदर आएगा। मतलब ये जो पूरा येलो, डार्क येलो में आप देख रहे हैं, ये nepal के अंदर आना चाहिए। लेकिन अभी प्रेजेंट में इस समय जो, जो एडमिनिस्ट्रेशन है पूरा, वो भारत के अंदर आपको देखने को मिलेगा। और ये ऐसा नहीं है कि ये कोई रिसेंट की घटना है, ये काफी लंबे समय से होता आ रहा है। वैसे अगर आप देखोगे तो मेन प्रॉब्लम तो यहाँ पर अंग्रेजों, अंग्रेज जब आए थे तब उन्होंने क्रिएट करके गए थे ये पूरा जो मामला आप देख रहे हो आज के डेट में। लेकिन शुरुआत से ही, मतलब पार्टीशन के बाद से ही आपको याद होगा 1950 से ऐसा ही आपको देखने को मिल रहा था। लेकिन चाइना के दबाव में आकर यहां पर जो nepal है उसने ये वाला जो पूरा मुद्दा है उसको 2019 में ले आया था। इनफैक्ट आप देख सकते हो यहां पर, आप ध्यान से देखिए, जो पूरा वेस्टर्न पार्ट है nepal का, ये वाला जो एरिया आप देख रहे हो ना, पूंछ जैसा बना हुआ है, ये पहले क्या था कि nepal अपने पॉलिटिकल जो मैप है उसके अंदर शामिल नहीं करता था, क्योंकि शुरुआत से ही ऐसा हो गया था कि ये भारत के अंडर है और भारत इसमें एडमिनिस्ट्रेशन करता आ रहा है। लेकिन 2009 में यहाँ पर क्या किया कि nepal ने अपना जो पॉलिटिकल मैप है उसको चेंज कर दिया, आपको याद होगा, और ये वाला जो पार्ट है उसको अपने पॉलिटिकल मैप में इंक्लूड कर दिया। तो बेसिकली अभी क्या हो रहा है कि भारत जो है वो यहाँ पर जो सड़क है उसको पक्की सड़क बनाना चाह रहा है, मतलब कि यहाँ पर lipulekh तक जो प्रॉपर रोड है वो बन सके, ताकि हमारे जो शरणार्थी हैं, जो भी लोग यहाँ पर kailash mansarovar की यात्रा तिब्बत में यहाँ पर करना चाहते हैं, वो आसानी से पहुँच सकेंगे, क्योंकि यहाँ से काफ़ी नज़दीक हो जाता है। तो ये जो वाइड जो रोड वाइडनिंग का पूरा प्रोजेक्ट है, इसी को लेकर nepal के अंदर आउटरीच हो गया। अपोजिशन पार्टीज, रूलिंग पार्टीज हो गई, उनका कहना है कि इसको लेकर nepal की जो सॉवरेनिटी है, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी है, उसको अंडरमाइन किया जा रहा है भारत के द्वारा और इसको किसी प्रकार से जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। जहां तक प्राइम मिनिस्टर मोदी की बात है, उन्होंने जो अनाउंसमेंट किया है तो मैं आपको बता दूं, अभी पिछले महीने की बात है, थर्टीएथ ऑफ दिसंबर को जो हल्द्वानी एरिया है uttarakhand में, वहां पर इलेक्शन रैली के दौरान यहां पर प्राइम मिनिस्टर मोदी ने अनाउंस किया और यह कहा कि lipulekh तक जो रोड है उसको एक्सटेंड किया गया है और फर्दर जो एक्सपेंशन का काम है, मतलब कि देखो रोड तो वहां पर पहले भी मौजूद थी, लेकिन गाड़ियां वहां तक सही से नहीं जा पाती थी, बस वगैरह हो गया वो वहां तक नहीं जा पाता है, और उसी को लेकर यहां पर जो रोड वाइडनिंग का प्रोजेक्ट है उसको भी जोर शोर से चालू किया गया है। और इसी को देखते हुए, क्योंकि ये जो प्राइम मिनिस्टर मोदी का बयान आया उसको लेकर nepal की जो कोलिशन गवर्नमेंट है उन्होंने तो बहुत बड़ा कोई प्रश्न नहीं उठाया है, क्योंकि nepal में भी आप देखोगे तो इस समय आपको पॉलिटिकल क्राइसिस देखने को मिल रहा होगा। इस समय जो अपोजिशन में पार्टी है सीपीएन-यूएमएल, ये वही पार्टी है जो केपी ओली, केपी शर्मा ओली आपको याद होगा, उनकी पार्टी है। और प्रेजेंट, प्रेजेंट में जो सरकार है उनकी कोलिशन अगर आप देखोगे तो ये आपको देखने को मिलेगा। तो जो ओवरऑल कोलिशन अगर आप देखोगे तो उन्होंने सरकार की तरफ से एज सच ऑफिशियल कुछ भी, कुछ भी नहीं बोला गया है। जाहिर सी बात है ऑफिशियल आपको बयान देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन इसके अंदर जो पार्टीज हैं जैसे नेपाली कांग्रेस, उन्होंने भारत के इस मूव को ऑब्जेक्ट किया है और ये कहा है कि भारत के जितने भी ट्रूप्स हैं उस पर्टिकुलर एरिया से उसको वापस ले लेना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर एक और जो रूलिंग पार्टी है सीपीएन-यूएस, यूएस बेसिकली क्या है, यूनिफाइड सोशलिस्ट, उनके द्वारा भी यही चीज बोला जा रहा है कि जो भी डेवलपमेंट एक्टिविटी की जा रही है भारत के दौरान, भारत के द्वारा, वो इलीगल है और टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को वायलेट करता है। इंडियन गवर्नमेंट को अच्छे से पता है कि ये जो टेरिटरीज हैं वो nepal की है और इसलिए सरकार को ये काम नहीं करना चाहिए। और इसीलिए उन्होंने ये कहा कि जो nepal की सरकार है उसको स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए और जो, और जो, जो अपने बॉर्डर एरियाज हैं उसको अपने अंडर में ले लेना चाहिए। और ऑब्वियस सी बात है, ये सारी चीज़ों को देखते हुए जो अपोजिशन पार्टी है, मतलब जो केपी शर्मा ओली की पार्टी है नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी यूएमएल, वो इसको लेकर शांत तो रहेगी नहीं और उन्होंने भी यही कह दिया कि ये सेल्फ रेस्पेक्ट, nepal के सेल्फ रेस्पेक्ट पर यहाँ पर हमला किया गया है और हमें ये चीज़ पसंद नहीं आ रहा है। सरकार को तुरंत यहाँ पर डायलॉग स्टार्ट करना चाहिए भारत के साथ और जितना भी काम है, मतलब कि भारत एक प्रकार से बुलिंग कर रहा है, उसको स्टॉप करना चाहिए। मतलब कि nepal की जो पार्टीज हैं बेसिकली वो यहाँ पर इस तरह की बयान दे रहे हैं और उनका कहना है कि भारत ने जो टेरिटरीज हैं उसको एनक्रोच कर लिया। लेकिन जो जो रियलिटी है दोस्तों मैं आपको बता दूं वो काफ़ी डिफरेंट है, मैं आपको अभी और अच्छे से बताऊंगा। अगर मैं इस डिस्प्यूट की बात करूं, मतलब कि प्रेजेंट में जो डिस्प्यूट है वो कहां से स्टार्ट हो रहा है, बेसिकली ये आपको कॉन्टेक्स्ट मिलेगा 2019 में। 2019 में क्यों? क्योंकि आपको याद होगा जम्मू कश्मीर में काफ़ी बड़ा बदलाव किया गया था। ये आपको पता था कि एक पूरा राज्य हुआ करता था जम्मू कश्मीर, राइट। तो आर्टिकल 370 हटाया गया अगस्त 2019 के महीने में, और यहाँ पर दो यूनियन टेरिटरी बना दिए गए थे। एक था आपका जम्मू कश्मीर यहाँ पे और ये लद्दाख। तो लद्दाख वाला इस तरह से पूरा मैप हमने बनाया और जम्मू कश्मीर का इस तरह से पॉलिटिकल मैप बनाया गया था। तो ये अनाउंस करने के बाद क्या हुआ कि भारत ने नवंबर 2019 में यहां पर एक नया नक्शा जारी किया और इस नक्शे के तहत ये हमने जो बदलाव करना था जम्मू कश्मीर में वो कर दिया, राइट। तो ध्यान रखना है आपको, जो नया मैप हमने निकाला वो सिर्फ हमने जम्मू कश्मीर वाले मैप में बदलाव किया था, बाकी कहीं पर भी बदलाव नहीं किया गया। लेकिन जाहिर सी बात है, क्या ये पाकिस्तान और चाइना को पसंद आएगा? नहीं आएगा, क्योंकि चाइना को ही पता है ये जो अक्साई चीन वाला जो उसने अपने अंडर में ले लिया था 1962 के वॉर में, तो चाइना को भी ये पसंद नहीं आया, पाकिस्तान को भी पसंद नहीं आया। तो पाकिस्तान चाइना क्योंकि मित्र हैं, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं चाइना के प्रेशर में आप कह सकते हो nepal ने क्या किया, ये बोलना स्टार्ट कर दिया कि भारत ने अपने नए मैप के अंदर जो nepal का ये वाला जो एरिया है, मैं अभी आपको जस्ट मैप के अंदर दिखाया था, ये वाला जो पूरा एरिया है limpiyadhura और जो kalapani, lipulekh pass, ये जो तीन पॉइंट थे, nepal ने ये प्रेशर भारत के ऊपर डालना स्टार्ट कर दिया कि आपने नए मैप में nepal के इस एरिया को अपने अंडर में ले लिया है। लेकिन रियलिटी मैंने आपको क्या बताया, यहां पर कोई चेंज नहीं था। आज़ादी के वक्त से ही जो मैप भारत यूज करता आ रहा था वही मैप हमने यहां पर यूज किया था। तो ये पूरा प्रॉब्लम उस समय स्टार्ट हुआ था 2019 में, और लगातार उसके बाद nepal भारत के बीच में जो रिश्ते हैं वो काफ़ी खराब हो गए थे, आपने देखा ही होगा। ऑल्दो अगर आप पीपल टू पीपल टाइज देखेंगे तो काफ़ी अच्छा ही है, लेकिन क्वेश्चन यहाँ पर एक और ये आता है कि भारत जो अपना रोड है uttarakhand में ये क्यों बना रहा है, आखिर nepal के ऑब्जेक्ट करने के बाद भी हमें क्यों बनाना पड़ रहा है। बेसिकली ये करीब 80 किलोमीटर का रोड आपको देखने को मिलेगा और ये एक नया रूट खोल देता है kailash mansarovar के लिए, मतलब कि जो यात्रा करते हैं वो lipulekh pass के तहत जा सकते हैं। जैसे कि आप देख पाओगे यहाँ पर, ये आप देख सकते हो ये kailash mansarovar है तिब्बत के अंदर, राइट, और यहाँ पर lipulekh pass है इधर, ठीक है। और यहाँ से हम क्या कर रहे हैं, ये रोड को बना रहे हैं भारत में ताकि काफ़ी आसानी से लोग वहाँ पर जा सकें। और अच्छे से मैं आपको मैप में दिखाता हूँ। अभी के लिए क्या होता है कि अगर प्रॉपर तरीके से travel करना होता है तो सिक्किम, ये आप देख रहे हो, यहाँ से हम जो नथुला पास है उधर से गुजरते हुए आप देखिए काफ़ी लंबा रूट हो जाता है kailash mansarovar के लिए। तो उससे अच्छा क्यों नहीं यहाँ पर जो lipulekh वाला पास है वहाँ से आसानी से अगर हम रोड बना सकें और वहाँ से काफ़ी जल्दी जो जो शरणार्थी हैं, जो भक्त हैं, वो यहाँ पर travel करके kailash mansarovar आराम से जा सकेंगे। तो ये हमारा मेन प्लान था, बाकी हमने कोई चेंजेस ऐसा सच किया नहीं था यहाँ पर। लेकिन उसके बावजूद भी जैसा कि मैंने आपको बताया, चाइना के प्रेशर में आकर यहाँ पर जो nepal है उसने ये वाला जो विवाद है उसको एक प्रकार से खड़ा कर दिया और ये कहा कि भारत जानबूझकर जो एरियाज है उसको अपने अंडर में ले रहा है, नए मैप के अंदर दिखा रहा है। वैसे नया मैप में हमने सिर्फ जम्मू कश्मीर वाला जो पूरा एरिया है वहां पर बदलाव किए थे। और इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो ये जो जो भी डिस्प्यूट देख रहे हो उसमें आप यहाँ पर जो मेन डिस्प्यूट है वो आपको kalapani, जो kalapani ये एरिया है ना, भारत भी इसको क्लेम करता है, नेपाल भी इसको क्लेम करता है। भारत का अगर आप देखोगे जो पित्तौरगढ़ डिस्ट्रिक्ट है, ये ये uttarakhand में आप देखेंगे ये पित्तौरगढ़ डिस्ट्रिक्ट आपको मिलेगा, तो ये भारत पित्तौरगढ़ डिस्ट्रिक्ट के अंदर क्लेम करता है और जो नेपाल है वो कहता है कि नहीं, ये हमारा जो dharchula डिस्ट्रिक्ट है नेपाल का उसके अंडर आना चाहिए। तो दोनों के बीच में आपको कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है। अब क्वेश्चन ये आता है कि आगे इसको लेकर क्या होगा। देखो दोनों देश के बीच में कहीं ना कहीं समझौता तो हुआ है कि यहाँ पर डिप्लोमेटिक और पॉलिटिकल लेवल के जो टॉक्स हैं, चैनल्स हैं, उसको हम चलाएंगे। वैसे अगर आप देखिए तो आज तक यही होता आ रहा था, डिप्लोमेटिक और पॉलिटिकल लेवल पर ही क्वेश्चन रेस किए जाते थे, कभी पब्लिक में लाया नहीं जाता था। भारत नेपाल काफ़ी ज़्यादा आपस में घनिष्ठ थे, लेकिन जाहिर सी बात है यहाँ पर जो तीसरा प्लेयर चाइना के आने की वजह से जो पूरा पिक्चर है, पूरा गेम है, वो एक प्रकार से बदल दिया गया है। और अभी तक कोई भी बायलैटरल नेगोशिएशंस हमें इस पूरे मुद्दे पर देखने को नहीं मिल रहा है। आगे क्या होगा क्या नहीं होगा मुझे नहीं पता, बट आई होप कि अभी के लिए जो भी आउटरीच हुआ है नेपाल में इस चीज़ को लेकर, वो आपको एक ओवरऑल पिक्चर समझ में आ गई होगी। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम माउंटेनियस रीजन की बात करें, बहुत सारे पासेज आपको देखने को मिलेंगे, lipulekh pass के बारे में मैंने बताया, तो यहाँ पे यांग याप पास, क्या आप बता सकते हो कि इस पास के थ्रू कौन सी नदी बहती है, कौन सी रिवर जो है वो भारत के अंदर एंटर करती है, ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं, साथ ही साथ यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.